नमस्कार, मैं आशीष पाठक आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pariksha Plus में। सभी को एक तरह से कहीं ना कहीं पीईटी आपका अब 20 दिन मात्र बाकी है। आज से अगर हम बात करें तो 28 या 29 अक्टूबर को आपका एग्जाम है। तो इस 20 दिन में आपको क्या करना है और साथ ही साथ आज एक पेपर की जो कटिंग आपके सामने दिख रहा है, इसमें ये कहीं ना कहीं कंफर्म हो गया है कि यूपी ट्रिपल एससी एग्जाम तो जैसे नोटिफिकेशन है ये जरूर देगी और हर महीने कहीं ना कहीं इनके नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेंगे। और रिसेंट में अगर हम प्रीवियस देख भी लें तो वीपीओ हो गया, आपका जूनियर असिस्टेंट हो गया, वीडियो हो गया, ये सभी नोटिफिकेशंस आपके आए हैं। तो इसी क्रम में चाहे वो छोटी-छोटी ही वैकेंसी क्यों ना हो, क्रम में वैकेंसी आएगी, लेकिन उस वैकेंसी में बैठने के लिए आपको क्या चाहिए? अच्छे परसेंटाइल चाहिए, अच्छे स्कोर चाहिए पीईटी में। तो यहां आप जो देख रहे हो कि योगी जी द्वारा जो है बताया गया है कि अभी अगले माह में आपके ऑलमोस्ट दस हजार प्लस वैकेंसी निकाली जाएगी। और अगर हम बात करें तो यहां पे जो इस ये कटिंग बोल रहा है कि ओवरऑल अट्ठाईस हजार भर्तियां आपकी होंगी। और हमें मुझे ऐसा जहां तक प्रतीत हो रहा है कि ये जो भर्तियां आने वाली हैं अगले महीने, यहां न्यूज़पेपर में तो बोला है अगले माह से, तो हो सकता है उस माह से अगले हो जाए। अगर इस महीने में आपका पीईटी का एग्जाम है तो हम ये कह सकते हैं कि पीईटी 2023 के तहत, ठीक है, 2023 के तहत आपके पास अच्छी वैकेंसी आने वाली है लोकसभा इलेक्शन से पहले पहले। इसका एग्जाम अक्टूबर में हो जाएगा, ऑलमोस्ट दिवाली नवंबर, मतलब एक डेढ़ महीना बाद एग्जाम के भी वही आप 25-26 के बाद आपका रिजल्ट आ जाएगा। और रिजल्ट आने के बाद ऑलमोस्ट वही 26-27 अक्टूबर या अट्ठाईस सॉरी छब्बीस सत्ताईस नवंबर या ठीक है नवंबर से आपके ये नोटिफिकेशंस देखने को मिलेंगे अलग-अलग विभाग में। अगर आपका सपना है कि लोअर पीसीएस बनना है, लोअर पीसीएस में अधिशासी अधिकारी का पद लेना है तो आपको पीईटी 2023 में बहुत ही अच्छे स्कोर करना पड़ेगा। आप चाहते हो कनिष्ठ सहायक बन जाए तो अच्छा खासा वैकेंसी अभी पिछली पीईटी से भी चल रहा और इस बार भी आने के चांस है, क्योंकि सबसे ज्यादा अगर हम विभाग में बात करें तो जूनियर असिस्टेंट के पद खाली हैं। तो उसी पर यह कटिंग आप देख रहे हो, इसमें साफ-साफ आपको दिख रहा होगा। और मैं आपको बताऊंगा कि आप इन 20 दिनों में कैसे आप अपने स्कोर को 80 प्लस कर सकते हो, सिर्फ क्या-क्या पोर्शन फॉलो करोगे। और इस समय आपके अगर हम बात करें तो यूपी ट्रिपल एस सी का पेपर जो सेट कर रहा है वो एक टेक्निकल कंपनी एडुटेस्ट करके है। मैंने जो पिछले कई पेपरों का पैटर्न देखा, क्वेश्चंस कहां से उठाते हैं, किस वेबसाइट से, वो भी मैं आपको प्रैक्टिस वाला बता दूंगा। लेकिन अभी यहां देखिए बोला गया है कि लोकसभा चुनाव से पहले 10,000 से अधिक पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू करने की तैयारी है। मैनुअल में आए 6,648 पदों पर भर्ती प्रस्ताव में पांच पदों के प्रस्ताव का परीक्षण पूर्ण हो चुका है, यह ध्यान रखिएगा। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने सभी विभाग अध्यक्षों को निर्देश दिया है कि रिक्त पदों को भरने के लिए संबंधित आयोगों का प्रस्ताव भेज दिया जाए। ठीक है, विभागों में सर्वाधिक खाली पद समूह ग के हैं। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को 28,000 से अधिक पदों पर भर्ती के प्रस्ताव है, मतलब 28,000 पद यहां से आएंगे। लेकिन पहले चरण में 10,000 से अधिक पद पर आवेदन लेने की तैयारी है। ठीक है, 10,000 से प्लस ही रहेगा आवेदन, ये ध्यान रखिएगा। हर माह बोला ना, हर माह विज्ञापन निकालते हुए आवेदन लिए जाएंगे। नगर पंचायतों में अधिशासी अधिकारी, कर अधीक्षक, अवर अभियंता करीब 432 रिक्त पदों पर आवेदन लिए जाएंगे। विकास प्राधिकरण में अवर अभियंताओं के करीब बानवे पद, सम्मिलित संवर्ग में 2100, कॉमन केडर में अगर हम बात करें 2100 भर्ती आने वाली है। तो इन भर्तियों को अगर आपको यहां पर देखिए साफ साफ बोला है कि कनिष्ठ सहायक की सर्वाधिक कनिष्ठ सहायक के पद रिक्त हैं विभागों में, इन पदों की संख्या बयासी हजार से अधिक बताई जा रहा है, मतलब जूनियर असिस्टेंट के बयासी हजार पद खाली हैं। और यहां बोला है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की इस, इस तैयारी में है कि सबसे पहले इन पदों के लिए आवेदन मांगा जाए, मतलब सबसे पहले अगर आवेदन आएगा तो फिर से जूनियर असिस्टेंट अभी भी चल रहा है। तो भाई जिनको टाइपिंग आती है ना और जिनके स्कोर अगर अच्छे हैं और जिनके नहीं है, तो अगर ये अगले माह से बोला है तो इस माह आपका पीटी हो जाएगा।
अगले माह पेपर में बोला है तो ज़ाहिर सी बात है ये नवंबर लास्ट या दिसंबर में पब्लिश होगा, क्योंकि चुनाव से पहले इनको पूरा ये भर्ती कराना है, दस हजार समथिंग की भर्ती। तो चुनाव से पहले अगर हम बात करें तो ये दिसंबर जनवरी में आपके कहीं ना कहीं नोटिफिकेशन दस हजार से ऊपर पद के देखने को मिलेंगे विभिन्न विभागों के, ठीक है। तो वो यूपी ट्रिपल एस सी के कहीं ना पीईटी 2023 से होगा। तो 2023 में स्कोर कैसे अच्छा करें कि हम हर पोस्ट के लिए सेलेक्ट हो जाएँ, वो मैं रणनीति आपको बताऊँगा कि अंतिम 20 दिन में आपको क्या करना है। जैसे अगर भर्तियों की स्थिति देखें तो 2012 से 17 में 18,800, 17 से 22 19,000, अप्रैल 2022 से अब तक 12,672 जो है आपकी वैकेंसी है दे दी गई है, और आयोग दिसंबर 2023 तक 10,385 नौकरियाँ और देगा। मतलब इतनी वैकेंसी ये दिसंबर तक बोला है ना, तो ये दिसंबर तक निकालेगा, और उसमें आपके कहीं ना कहीं ये वाले पद और कनिष्ठ सहायक के भी पद मिलेंगे। तो कनिष्ठ सहायक जितने भी टाइपिंग वाले हैं और जिनका स्कोर पिछले पीईटी में बिगड़ गया था किसी कारणवश, तो अभी भी आपके पास मौका है कि क्या आप साम दाम दंड भेद अपनाएँ कि आप अपना स्कोर इनहेंस कर लें। तो अगर हम बात करें कि ये 20 दिन आपको किस रणनीति पर खेलना है, अंतिम के 20 दिन में आपको क्या कार्य करना है, तो ये ध्यान रखिएगा कि 20 दिन में आपको सबसे ज्यादा अगर हम बात करें तो क्या आपका सिलेक्शन दिला सकता है। आपके 100 क्वेश्चन में अगर मैं बात करूँ बयासी पर प्लस आप सोचिए कि आपको स्कोर करना है। अगर बयासी प्लस आपके स्कोर हैं तो आप कितने भी पद कम हैं आप उसके लिए जरूर एलिजिबल होंगे। अगर हम बात करें DI की, तो DI जो आपका है ये साफ-साफ 20 क्वेश्चन आपको देता है। DI के बाद अगर हम बात करें तो यहां पर मैथ और रीजनिंग, क्या मैथ्स और रीजनिंग की बात किया जाए तो यहां से आपके 5 प्रश्न और 5 प्रश्न, ये टोटल ऐसे पोर्शन हैं, ये 30 क्वेश्चन की अगर आपको यहां पर कंफर्म है तो इस 30 में 30 भी पा सकते हो। मैं कह रहा हूँ कि चलो आप 30 नहीं पा सकते हो, 30 ही क्यों, अभी यहीं पर हिंदी भी जोड़ो। आपकी अगर हिंदी अच्छी है, हिंदी जाहिर सी बात है सबकी अच्छी होती है, तो 15 गद्यांश हो गया और 5 और हिंदी के आपके जनरल क्वेश्चन होंगे, ठीक है, सॉरी 15 क्वेश्चन आपके हिंदी के हो गए, 15 क्वेश्चन आपके हिंदी के हो गए, तो 5 3 1 4 45 प्रश्न यहां आ गया। इस 45 प्रश्न में, में आप कितना भी गलत कर लो, अगर इस पूरे पोर्शन से आपने 40 से 42 प्रश्न रख रखा है कि आपको सही करना है और इतना करना पड़ेगा। अगर आपको 82 प्लस स्कोर करना है तो आपको ये मैथ वाला संभाग जो एक तरह से बोला जाए, DI मैथ रीजनिंग मिला के और हिंदी मिला के आपको पूरा का पूरा इसका आधा स्कोर करना पड़ेगा जो आपने टारगेट किया है, ये ध्यान रखिएगा।
ठीक है, अगर हम बात करें यहां पर किसकी, ठीक है, यहां पर अगर बात किया जाए, अब तो ये 40 42 हो गया। अब आपके पास बचा है पढ़ने को मध्यकालीन और एंशियंट हिस्ट्री पढ़ना मत आप, अब जितना पहले आपको ज्ञान है उतना ही पढ़ के जाना। मॉडर्न हिस्ट्री के आपके पांच प्रश्न हो जाएंगे, मॉडर्न हिस्ट्री के पांच प्रश्न आपके हो जाएंगे। आपकी जो जियोग्राफी है उसके पांच प्रश्न, आपकी जो पॉलिटी है उसके पांच प्रश्न, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। आपकी जो मॉडर्न हिस्ट्री हो गई, जियोग्राफी हो गई, पॉलिटी हो गई, और जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर, इनके आपके 10-10 प्रश्न हैं। तो अगर इनमें हम बात करें तो 10 10 20 10 30 5 35 क्वेश्चन आपका ये है। लेकिन क्या 35 में 35 किसी के सही होंगे? नहीं सही होंगे। इसमें मैं आपको टारगेट देता हूं, उस 35 में आप 28 सही करो, 28 सही कर सकते हो, जैसे मॉडर्न इंडिया आपका सही हो सकता है, पॉलिटी आप अच्छा कर सकते हो, जीए में कुछ पोर्शन आप अच्छा, जीए में कोई पूरा फुल मार नहीं सकता, करंट में भी आप फुल नहीं कर सकते हो। तो मैंने वही कहा कि आप यहां पर 28, 25 से 28 मान के चलो कि आपको स्कोर यहां पर लाना है, बाकी आपको गलत करना है। और 7-8 प्रश्न आप गलत कर सकते हो, इससे ज्यादा गलत नहीं करना। अगर आपको अच्छा स्कोर करना है, आपकी तैयारी है, तो पहले इनको फिल्टर कर लो। अब आपके पास जो मैंने कहा 40 प्लस 28 आपके पास हो गया 8 4 2 6, 68 मार्क्स आप पा चुके हो। अब जो चीज आप नहीं पढ़ो, आप जितना मेहनत करना है बस इतने पोर्शन पे मेहनत करो, ये DI वाला पोर्शन और इस वाले पोर्शन पे। रही बात इकोनॉमिक्स की, तो इकोनॉमिक्स में कुछ बस पॉलिसीज ऑफ 5 ईयर प्लान जो है ना आपका दिया गया, राष्ट्रीयकरण बैंक का है, वही सब पढ़ लो। उसमें हम बात करें आपके अगर 5 नंबर है और मिडेवल और एंशिएंट की जो हिस्ट्री है, मिडेवल और एंशिएंट हिस्ट्री है 5 नंबर की, इस 10 क्वेश्चन में आपको मैं बस 4 नंबर बोल रहा हूं, किसी तरफ ला लो। अगर ये 4 नंबर आपने ला दिया यहां से, आपको साइंस पढ़ने की जरूरत नहीं है। साइंस में भी आप जितना पढ़े हो, बेसिकली आपको जनरल साइंस डिसीजेज वाली आती है, तो 5 क्वेश्चन साइंस का है, और इंग्लिश में आप गिरे हालत में 5 में से 3 करोगे, 3 3 6 हम बात कर लें, आप टोटल यहां से 6 क्वेश्चन आराम से कर सकते हो। 6 क्वेश्चन यहां से मैंने इनमें 4 ही क्वेश्चन दिया, तो टोटल आपका हो गया 10 क्वेश्चन आप यहां कर सकते हो। तो टोटल आप कितने कर सकते हो, 10 क्वेश्चन और आपके पास इनहेंस हो गया।
जल्दी से बताइए ये हुआ कि नहीं हुआ? आपके पास कितने हैं? अड़सठ नंबर बन गए थे। अब अड़सठ में आपने 10 जोड़ दिया तो 78 मार्क्स आपके बन गए। यहां पर यह ध्यान रखिए, इतने काटने पीटने के बाद जब मैंने आपको बताया, अगर आप में से कोई भी बंदा इस 45 में से 42 का, मैंने 40 से 42 किया तो 48 प्लस 2 करोगे तो ये 80 मार्क्स हो जाएगा। मैंने जो 42 मार्क्स लिया था यहां पर, क्योंकि 40 42 से ज्यादा यहां 42 से कम नहीं आपको करना है किसी हालत में। अगर यहां कम हो रहा है तो आपको इस वाले पोर्शन में इस 28 से 30 का रेंज रखना है, आपको 28 से 30 का रेंज इसमें रखना है। बाकी इधर बोनस हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं। तो ये ओवरऑल आपका अगर मैं बात करूं 100 में से अगर 80 82 प्लस प्रश्न आपके सही होते हैं तो आप सभी भर्तियों में बैठने के लिए एलिजिबल होंगे। तो अभी आपको क्या करना है कि जो भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अगर आपको test series देखिए सबसे ज्यादा अब 20 दिनों में test series लगाने की कोशिश करिए, मतलब प्रैक्टिस करिए, ज्यादा से ज्यादा DI का प्रैक्टिस करिए और हिंदी में पैसेज का प्रैक्टिस करिए, हिंदी में पैसेज का प्रैक्टिस करिए, ये ध्यान रखिएगा। और जो आपका जनरल अवेयरनेस है और करंट अफेयर है, जिस भी सोर्स से आपने फॉलो किया है, जो भी सोर्स आपने पढ़ा है, उसको रिवाइज करते रहिए अच्छे से, उसको अच्छे से रिवाइज करते रहिए जितना भी टॉपिक है। बाकी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी जितना है आपने पढ़ रखा है, रोज एक एक घंटा में उसको रिवाइज करिए अपने टॉपिक वाइज, सिलेबस वाइज। लेकिन इनका अच्छा खासा प्रैक्टिस करिए क्योंकि ये आपको अच्छा मार्क्स देंगे। अब मैं बात करूं पिछले कुछ जो आपके पीईटी के एग्जाम हुए हैं, तो हमने देखा है DI के डायरेक्ट क्वेश्चन, एक इंडिया बिक्स करके साइट है बच्चों, इससे जरूर देख लेना, हूबहू क्वेश्चन आया था यहां से। इंडिया बिक्स हो गया, एक एग्जाम वीड़ा करके है, एग्जाम वीड़ा है करके, और एक स्मार्ट कीड़ा है। ये आप अगर वेबसाइट को खंगोल लेते हो ना, आपको क्वेश्चन कहो रहे हो कहां से मिले, आप DI के क्वेश्चन यहां से कर डालो, मैं बता रहा हूं हूबहू क्वेश्चन आ जाएगा। और ऐसा हुआ है एग्जाम में। जो आपकी कंपनी है पेपर बनाने वाली एडुटेस्ट, ये आपके कहीं ना कहीं इनसे हमें लग रहा है टू द पॉइंट क्वेश्चन बनाती है, जो सिलेबस में जो जो पॉइंट है वैसे वैसे क्वेश्चन बनाएगी। और DI आपका कहीं ना कहीं जान लेना, चार DI है ना, दो ग्राफ से है, दो टेबल से है, चार में आप ध्यान देना कि आपका दो DI आपका मॉडरेट लेवल का होगा, ठीक है, दो DI मॉडरेट होगा और एक थोड़ा टफ हो सकता है और एक इजी होगा, ये ध्यान रखिएगा, ये लेवल रहेगा आपके एग्जाम में। तो थोड़ा आपको प्रैक्टिस यहां वाले पार्ट में ज्यादा से ज्यादा करना है, तब आप मार्क्स अच्छा स्कोर कर पाओगे। अगर आप लोअर पीसीएस आने वाली भर्तियों में बैठना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं अधीनस्थ में, तो अधीनस्थ में इतने प्रयास करने के बाद भी कॉमन कट ऑफ नहीं हुआ, लेकिन हमारी प्रयास जारी रहेगा कि इस common cut off, common cut off नहीं एक हो जाता ना तो सबके लिए बेटर होता। ऐसे क्या होता है कि हर, हर एग्जाम में टॉप 10% बच्चा ही बैठ पाता है, ठीक है। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तो इसमें आप कोशिश करिए कि आप अपने स्कोर को अच्छा बनाइए। इस जो आपका 20 दिन बाद आपका एग्जाम होने वाला है उसमें कोशिश करिए कि आपके जो पीटी स्कोर हैं बेस्ट से बेस्ट बन पाए और अच्छे से आप चीजों को कर पाए। अब रही बात कि करेंगे कैसे, अगर हम बात करें, अगर आपको प्रैक्टिस और सिर्फ नोट्स पढ़ना, लास्ट टाइम में आप चाहते हो कि अच्छे तरीके से रिवीजन हो जाए, तो आप Pariksha Plus की वेबसाइट ओपन करिए। आपको मैं नहीं बोल रहा हूं कि कोर्स लीजिए 20 दिनों में, आप टेस्ट सीरीज सेक्शन में जा सकते हैं और टेस्ट सीरीज में आप जो है हमारा जो पीटी का टेस्ट है इसमें आपको 40 प्लस सेक्शनल है, हर चीज का सेक्शनल टेस्ट आपको दिया गया। देखिए फुल लेंथ टेस्ट है, 40 प्लस सेक्शनल टेस्ट है। यहां से आप अपने जो है कहीं ना कहीं क्वेश्चंस करोगे तो आपका इनहेंस होगा। पढ़ने के लिए तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा, जहां से भी सोर्स से पढ़ा होगा, लेकिन ये अंतिम के 20 दिन अगर आपने अच्छे प्रैक्टिस सेट लगा लिए, अच्छे क्वेश्चंस का अभ्यास कर लिया, अपने माइंड को ज्यादा दौड़ा लिया, तो स-, आप सिलेक्शन क्या कहना है इसमें आपके स्कोर अच्छे हो सकते हैं। स्कोर तो सबके आएंगे, लेकिन स्कोर अच्छे होंगे जब आप अपने दिमाग को, अपने पेन को और अपनी कॉपी को घिसोगे, तो वो अब जब बढ़िया से बढ़िया प्रैक्टिस करोगे तभी होगा। तो आप चाहे तो आपका अंतिम समय में मैं नहीं किसी को रिकमेंड करूंगा, लेकिन किसी को जरूरत है तो वो टेस्ट से प्रैक्टिस कर सकता है। अदरवाइज आप जहां से भी कर रहे हो, आपकी इच्छा है, बढ़िया से मन लगा के प्रैक्टिस करिए। मैंने सोर्स भी बता दिया है कि आपको DI का सोर्स अगर नहीं मिल रहा है तो इन तीन वेबसाइटों की DI लगा डालिए, आप, मैं बता रहा हूं 100% फंस जाएगा। बाकी जो भी दिक्कत है, किसी को कोई दिक्कत समस्या है तो आप वीडियो के कमेंट में बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लिए। तो चलिए इसी तरह और कोई इन्फॉर्मेशन के साथ हम आपके साथ मिलते रहेंगे। आप सभी से मैं विदा लेता हूं, आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।